exercise 5B का देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो यहाँ पे हमें दिया गया है replace star by greater than, smaller than और equal to make the statement true. तो इसके फर्स्ट पार्ट में हमको दिया गया है two upon nine star five upon nine. तो हमें क्या करना है, इन दोनों fractions को यहाँ पे कंपेयर करना है और बताना है कि स्टार की जगह इनमें से कौन सा साइन आएगा, ग्रेटर देन, स्मॉलर देन या फिर इक्वल का। तो देखिए यहाँ पे जो इन दोनों fractions के डिनोमिनेटर हैं वो हैं सेम, और जब भी डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो हम क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ न्यूमरेटर को कंपेयर करते हैं। और हम इसमें क्या करेंगे, पहले वाले fraction को दूसरे से कंपेयर करेंगे, ठीक है ना, हर पार्ट में क्वेश्चन नंबर वन के में। तो यहाँ पे टू जो है फाइव से वो कैसा है, टू है छोटा, तो इसलिए जो टू अपॉन नाइन है वो स्मॉलर देन होगा किससे, फाइव अपॉन नाइन से। तो यहाँ पे स्मॉलर देन का साइन आएगा। इसका सेकंड पार्ट देखते हैं यहाँ पे। तो सेकंड पार्ट में हमको दिया गया है थ्री अपॉन फोर एंड ये है नाइन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए जो डिनोमिनेटर्स हैं वो हैं डिफरेंट, तो हम क्या करते हैं इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। थ्री का करते हैं ट्वेल्व के साथ मल्टीप्लाई तो ये आ जाता है थर्टी सिक्स, और फोर का करते हैं नाइन के साथ तो ये आ जाता है थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे हमारा साइन आएगा इक्वल का इसके सेकंड पार्ट में, ठीक है। थर्ड पार्ट देखते हैं इसका। तो इसके थर्ड पार्ट में हमको दिया गया है three upon thirteen and four upon fifteen. तो यहाँ भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं क्योंकि जो डिनोमिनेटर्स हैं वो अलग अलग हैं। तो थ्री का फिफ्टीन के साथ तो ये फोर्टी फाइव और थर्टीन का फोर के साथ तो ये आ जाएगा मल्टीप्लाई करके फिफ्टी टू। तो फोर्टी फाइव कैसा है फिफ्टी टू से, ये है छोटा, तो यहाँ पे भी साइन आएगा स्मॉलर देन का, तो कह सकते हैं three upon thirteen is smaller than four upon fifteen. Fourth part देखते हैं इसका। तो देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है इसमें five upon twelve and seventeen upon thirty. तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव का थर्टी के साथ ये हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी और इसका इसके साथ करते हैं ट्वेल्व का सेवनटीन के साथ, ये आ जाएगा ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर एंड ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व एंड एट टू हंड्रेड, ठीक है। तो वन फिफ्टी कैसा है टू हंड्रेड फोर से, ये है छोटा, तो इसलिए फाइव अपॉन ट्वेल्व जो है वो स्मॉलर देन होगा सेवनटीन अपॉन थर्टी से। इसके फिफ्थ पार्ट में देखते हैं क्या है, ये है वन अपॉन टेन एंड यहाँ पे है दूसरा one upon five. Cross multiply करते हैं इनको भी तो ये आ जाएगा one five five and ten one ten. तो फाइव कैसा है टेन से, ये है स्मॉलर, तो इसलिए वन अपॉन टेन जो है वो स्मॉलर होगा वन अपॉन फाइव से। तो स्टार की जगह क्या आ जाएगा यहाँ पे, स्मॉलर देन का साइन। सिक्स्थ पार्ट देखिए इसका, तो यहाँ पे दिया गया है टेन अपॉन इलेवन और इधर है इलेवन अपॉन ट्वेल्व दूसरा fraction, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं इनको, तो टेन इंटू ट्वेल्व ये हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी और eleven eleven one hundred twenty one. तो वन ट्वेंटी कैसा है वन ट्वेंटी वन से, तो ये है स्मॉलर, तो इसलिए कह सकते हैं कि ten upon eleven is smaller than eleven upon twelve, तो स्टार की जगह स्मॉलर देन का साइन आएगा।
नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पे हमें कुछ fractions दी गई हैं जिनको हमें असेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। तो इसके फर्स्ट पार्ट में हमको दिया गया है four upon thirteen, ten upon thirteen, nine upon thirteen and seven upon thirteen. तो हमको इनको असेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। तो देखिए, जब भी हमें fractions को असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट करना होता है तो हम सबसे पहले उनके डिनोमिनेटर्स को इक्वल करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो डिनोमिनेटर्स हैं वो पहले से इक्वल दिए गए हैं, मतलब सभी का जो डिनोमिनेटर है यहाँ पे fractions का वो क्या है, थर्टीन है। तो अभी हम किसको कंपेयर करेंगे, यहाँ पे ओनली न्यूमरेटर्स को कंपेयर करेंगे। असेंडिंग ऑर्डर में राइट करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले सबसे छोटा नंबर, फिर उससे जस्ट बड़ा, फिर उससे जस्ट बड़ा, इस तरह से हम आगे चलते जाते हैं। तो इन नंबर्स में सबसे छोटा क्या है, ये है फोर। तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा, सबसे छोटी जो fraction होगी वो होगी फोर अपॉन थर्टीन। उसके जस्ट बड़ा क्या है यहाँ पे सेवन है, तो अगली fraction होगी सेवन अपॉन थर्टीन। उससे जस्ट बड़ा है नाइन, तो ये होगी नाइन अपॉन थर्टीन। और फिर लास्ट में आएगा सबसे बड़ा नंबर, ये है टेन, तो fraction होगी यहाँ पे टेन अपॉन थर्टीन। तो इस तरह से हमने इनको असेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लिया है fractions को। अभी देखते हैं इसका पार्ट नंबर टू। तो इसके पार्ट नंबर टू में हमें दिया गया है फाइव अपॉन सिक्स, आगे दिया गया है यहाँ पे four upon nine and one upon four. यहाँ पे जो डिनोमिनेटर्स हैं वो सभी के क्या हैं, डिफरेंट हैं। तो हम क्या करेंगे, इनको इक्वल करने के लिए एलसीएम ले लेंगे डिनोमिनेटर्स का। तो सिक्स, नाइन और फोर का जो एलसीएम है वो आ जाएगा यहाँ पे थर्टी सिक्स। आप यहाँ पे अलग से निकाल के देख सकते हो, ठीक है। तो क्या करते हैं, इसके डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं इसको, मतलब सिक्स से डिवाइड करेंगे थर्टी सिक्स को, तो कितने पे जाएगा ये, सिक्स पे डिवाइड होगा। उस सिक्स का यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सिक्स फाइव जा थर्टी। नाइन से डिवाइड करेंगे तो नाइन फोर जा, उस फोर का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर नाइन जा तो उस नाइन का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा नाइन। अभी यहाँ पे क्या करते हैं, देखते हैं सबसे छोटा नंबर क्या होगा असेंडिंग ऑर्डर में राइट करने के लिए। तो सबसे छोटा यहाँ पे क्या है, नाइन है, और नाइन स्टैंड करता है वन अपॉन फोर के लिए। तो मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ सबसे छोटी fraction वन अपॉन फोर। उससे जस्ट बड़ा यहाँ पे सिक्सटीन है तो fraction होगी फोर अपॉन नाइन। फिर थर्टी है तो fraction होगी इसके लिए फाइव अपॉन सिक्स। तो इनको मैंने असेंडिंग ऑर्डर में राइट कर दिया है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं इसका थर्ड पार्ट। तो थर्ड पार्ट में यहाँ पे क्या दिया गया है, फाइव अपॉन सिक्स, ठीक है, थ्री अपॉन एट एंड इसके बाद है सेवन अपॉन सिक्सटीन एंड यहाँ पे eleven upon twenty four. Denominators different है सभी के, तो क्या करते हैं, एलसीएम निकालते हैं। तो सिक्स एट सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर का जो एलसीएम है वो यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी एट। सिक्स से डिवाइड करते हैं इसको, कितने पे जाएगा, ये जाएगा एट पे, उस एट का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो फाइव एट जा जाएगा फोर्टी। एट सिक्स जा तो सिक्स का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा एटीन एंड यहाँ पे सिक्सटीन थ्री जा एंड थ्री का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी फोर टू जा तो टू का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा ट्वेंटी टू। अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे इनको असेंडिंग ऑर्डर में राइट करने के लिए सबसे छोटा नंबर देखते हैं। तो सबसे छोटा नंबर यहाँ पे क्या है, एटीन, जो स्टैंड करता है थ्री अपॉन एट के लिए, ठीक है ना, यहाँ पे।
तो राइट कर देंगे थ्री अपॉन एट, ठीक है, ये सबसे छोटा fraction. उससे जस्ट बड़ा नंबर क्या है, ये है ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन स्टैंड करता है सेवन अपॉन सिक्सटीन के लिए, तो ये सेवन अपॉन सिक्सटीन। उसके बाद ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू स्टैंड करता है इलेवन अपॉन ट्वेंटी फोर के लिए। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी टू से बड़ा नंबर फोर्टी, तो फोर्टी किसके लिए स्टैंड करता है, ये करता है फाइव अपॉन सिक्स के लिए। फोर्थ पार्ट देखते हैं इसका यहाँ पे, तो ये है थ्री अपॉन फाइव और ये सेवन अपॉन फिफ्टीन और ये है नाइन अपॉन ट्वेंटी और ये है थ्री अपॉन टेन, ठीक है। एलसीएम ले लेते हैं क्योंकि डिनोमिनेटर्स जो हैं वो डिफरेंट है। तो फाइव, फिफ्टीन, ट्वेंटी और टेन का जो एलसीएम है वो यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटी। फाइव से डिवाइड करेंगे इसको तो ये जाएगा ट्वेल्व पे, आप चाहें तो डिवाइड करके देख सकते हैं। तो ट्वेल्व पे जाएगा तो उस ट्वेल्व का यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स। फिफ्टीन से करेंगे इसको डिवाइड तो ये जाएगा फोर पे, उस फोर का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा ट्वेंटी एट। ट्वेंटी थ्री सा तो थ्री का इसमें मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा नाइनटी, ट्वेंटी सेवन। टेन सिक्स जा तो उस सिक्स का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा एटीन, ठीक है। असेंडिंग ऑर्डर में राइट करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे छोटा नंबर देखेंगे यहाँ पे क्या है, ये है एटीन। तो एटीन किसके लिए स्टैंड करता है, थ्री अपॉन टेन के लिए, तो मैं यहाँ पर राइट कर दूंगा थ्री अपॉन टेन सबसे छोटा नंबर। जस्ट बड़ा क्या है उससे ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन स्टैंड करता है नाइन अपॉन ट्वेंटी के लिए। उसके बाद यहाँ पे आएगा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट स्टैंड करता है सेवन अपॉन फिफ्टीन के लिए। और उसके बाद यहाँ पे आएगा सबसे बड़ा नंबर थर्टी सिक्स, तो ये स्टैंड करता है थ्री अपॉन फाइव के लिए। तो इस तरह से हमने इन fractions को असेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लिया है। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ पे हमें fractions को डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। तो इसके फर्स्ट पार्ट में हमको दिया गया है seven upon fifteen, eleven upon fifteen, one upon fifteen and thirteen upon fifteen. तो देखिए यहाँ पे जो डिनोमिनेटर्स हैं इसके वो सभी क्या हैं, सेम हैं। तो हम क्या करेंगे, इधर ओनली न्यूमरेटर्स को कंपेयर करेंगे। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर लिखते हैं, फिर उससे जस्ट छोटा, फिर उससे जस्ट छोटा, इस तरह से आगे चलते जाते हैं जितने भी वहाँ पे नंबर दिए गए होते हैं। तो सबसे बड़ा नंबर यहाँ पे क्या है, ये है थर्टीन, तो मैं राइट कर दूंगा थर्टीन अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। ये fraction हमारी क्या होगी, सबसे बड़ी होगी। फिर उससे जस्ट छोटा नंबर है इलेवन, तो fraction होगी इलेवन अपॉन फिफ्टीन। उससे जस्ट छोटा है हमारे पास सेवन, तो fraction होगी सेवन अपॉन फिफ्टीन। और फिर हमारे पास सबसे छोटी fraction होगी वन अपॉन फिफ्टीन। तो इस तरह से हमने फर्स्ट पार्ट को डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लिया है। सेकंड पार्ट देखते हैं इसका। तो यहाँ पे हमें दिया गया है थ्री अपॉन फोर, इसके बाद है one upon six and five upon eight. तो देखिए यहाँ पे जो ये डिनोमिनेटर्स हैं ये डिफरेंट हैं, तो इनको इक्वल करने के लिए हम क्या करेंगे, इनका एलसीएम निकालेंगे। तो फोर, सिक्स और एट का जो एलसीएम है वो आ जाएगा ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पे फोर से डिवाइड करते हैं इसको तो ये जाएगा फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा एटीन। सिक्स से डिवाइड करते हैं इसको तो इस पे जाएगा फोर पे, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, उस फोर को इसमें मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा फोर।
एट से मल्टी डिवाइड करते हैं इसको तो एट थ्री जा, उस थ्री का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो यह आ जाएगा थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अभी इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर देखते हैं। तो सबसे बड़ा नंबर क्या है यहाँ पे, एटीन। तो एटीन स्टैंड करता है थ्री अपॉन फोर के लिए, तो यहाँ पे राइट कर देता हूँ थ्री अपॉन फोर, ये सबसे बड़ी fraction है। उसके जस्ट छोटा क्या है, एटीन से फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन स्टैंड करता है फाइव अपॉन एट के लिए। फिर उसके बाद फोर है तो ये स्टैंड करता है वन अपॉन सिक्स के लिए। तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर में है ये वाली fractions, ठीक है। इसके थर्ड पार्ट में देखिए यहाँ पे क्या है, ये है four upon fifteen and eleven upon twenty one, आगे दिया गया है वन अपॉन सेवन और इसमें आगे है टू अपॉन थ्री। जो डिनोमिनेटर्स हैं वो डिफरेंट हैं, तो यहाँ पे एलसीएम निकाल लेते हैं इनका। तो फिफ्टीन, ट्वेंटी वन, सेवन और थ्री का जो एलसीएम है वो हमारे पास आ जाएगा वन हंड्रेड फाइव, ठीक है। अभी देखिए फिफ्टीन से डिवाइड करते हैं इसको तो फिफ्टीन सेवन जा, उस सेवन का ऊपर मल्टीप्लाई कर लेते हैं इसके न्यूमरेटर में, तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी वन से करेंगे इसको डिवाइड तो ये जाएगा फाइव पे, उस फाइव का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव, ठीक है। सेवन से डिवाइड करते हैं इसको तो यह जाएगा सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा पंद्रह पे जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिर यहाँ पे करते हैं थ्री से, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थर्टी फाइव पे जाता है इससे, ठीक है। तो ये हो जाएगा सेवेंटी। तो अभी क्या देखते हैं यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर क्या है, तो सबसे बड़ा नंबर है सेवेंटी। तो सेवेंटी किसके लिए स्टैंड करता है भाई, टू अपॉन थ्री के लिए। तो ये सबसे बड़ी fraction हो गई। उससे जस्ट छोटा नंबर क्या है यहाँ पे फिफ्टी फाइव, तो ये स्टैंड करेगा इलेवन अपॉन ट्वेंटी वन के लिए। फिर यहाँ पे जस्ट छोटा है ट्वेंटी एट, तो ये स्टैंड करेगा फोर अपॉन फिफ्टीन के लिए। उसके बाद है यहाँ पे फिफ्टीन, तो ये स्टैंड करेगा वन अपॉन सेवन के लिए। तो इस तरह से जो थर्ड पार्ट में fractions हैं उनको यहाँ पे डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लिया है। फोर्थ पार्ट देखते हैं इसका, तो इधर देखिए क्या दिया गया है, थ्री अपॉन फोर, ठीक है, seven upon eight and five upon twelve, और ये है यहाँ पे eleven upon twenty four. Denominators different हैं तो इनको इक्वल करने के लिए इनका एलसीएम ले लेते हैं। तो एलसीएम क्या हो जाएगा, फोर एट ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर का ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। अभी क्या करते हैं, फोर से डिवाइड करते हैं इसको, तो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और उस सिक्स का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो थ्री सिक्स जा एटीन हो जाएगा, एट थ्री जा, ठीक है भाई, तो थ्री का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ट्वेंटी वन, ट्वेल्व टू जा तो टू का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो टेन आ गया, ट्वेंटी फोर वन जा तो वन का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो इलेवन आ गया। सबसे बड़ा नंबर राइट करेंगे क्योंकि हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में देखना है, ठीक है ना। डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करने के लिए सबसे बड़ा नंबर क्या है यहाँ पे ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन स्टैंड करता है सेवन अपॉन एट के लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, एटीन है, उससे जस्ट छोटा, ठीक है। तो एटीन किसके लिए स्टैंड करता है, थ्री अपॉन फोर के लिए। उससे जस्ट छोटा यहाँ पे क्या है एटीन से, ये है इलेवन, तो इलेवन करता है इलेवन अपॉन ट्वेंटी फोर के लिए। और सबसे छोटा है यहाँ पे टेन, तो टेन स्टैंड करता है फाइव अपॉन ट्वेल्व के लिए। तो फोर्थ पार्ट में जो ये fraction है इनको इस तरह से हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लिया है। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फोर। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि आयुश्री और ईशानी दोनों ने सेम क्विज टेस्ट लिया है, जिसमें आयुश्री ने सेवन अपॉन एट क्वेश्चंस का करेक्टली आंसर किया है और ईशानी ने फोर अपॉन फाइव क्वेश्चंस का करेक्टली आंसर किया है। तो हमें यहाँ पे बताना है कि किसने स्कोर हाई किया। तो देखिए यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ आयुश्री आंसर, ठीक है, राइट कर लेते हैं आयुश्री आंसर, ठीक है। तो आयुश्री ने कितने क्वेश्चंस का करेक्टली आंसर किया है, ये किया है सेवन अपॉन एट का। और यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ ईशानी का, ईशानी आंसर्ड। तो ईशानी ने कितने क्वेश्चंस का करेक्टली आंसर किया है, ये किया है फोर अपॉन फाइव का। तो देखिए यहाँ पे किसने ज़्यादा स्कोर किया है हाई, इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों को कंपेयर कर देंगे। तो मैं यहाँ पे राइट कर लूंगा seven upon eight and four upon five दोनों को, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके कंपेयर कर लेते हैं इनको। तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव एंड एट फोर ज़ा थर्टी टू। तो थर्टी फाइव कैसा है, थर्टी टू से ये है ग्रेटर, तो इसका मतलब कि जो सेवन अपॉन एट है यहाँ पे वो ग्रेटर होगा किससे, फोर अपॉन फाइव से। और जब सेवन अपॉन एट ग्रेटर है तो इसका मतलब है कि आयुश्री ने ज़्यादा स्कोर किया है ईशानी से। तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा so Ayushree score more, so Ayushree, Ayushree scored more. Next है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव। तो यहाँ पे हमें कुछ पार्ट्स दिए गए हैं जिनको हमें सॉल्व करना है। तो इसके फर्स्ट पार्ट में हमको दिया गया है वन अपॉन सेवन ऑफ फोर्टीन। तो ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो मैं यहाँ पे कट कर लेता हूँ इसको। तो सेवन वन जा सेवन एंड सेवन टू जा फोर्टीन। अब यहाँ पे ये रह गया वन एंड मल्टीप्लाई टू, तो वन और टू का मल्टीप्लाई आ जाएगा यहाँ पे कितना, टू आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये इसके सेकंड पार्ट में है one upon eight of four hundred, तो एट से कट कर लेते हैं इसको, तो एट फाइव जा फोर्टी एंड यहाँ पे जीरो, तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई वन कितना हो गया, फिफ्टी मल्टीप्लाई वन ये हो गया fifty. One upon six of thirty hours, तो सिक्स से कट कर लेते हैं इसको, तो ये हो जाएगा सिक्स फाइव जा, तो ये आ जाएगा फाइव आवर्स। फोर्थ पार्ट है इसका one upon seven of forty nine minutes, तो सेवन से कट करेंगे सेवन सेवन जा, तो ये आ जाएगा यहाँ पे seven minutes. One upon eight of one sixty eight metre, तो एट से कट करेंगे एट टू जा सिक्सटीन, एट वन जा एट, ये आ गया यहाँ पे ट्वेंटी वन मीटर। इसका सिक्स्थ पार्ट है one upon twenty of one thousand M L, तो ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड और यहाँ पे ये जीरो, तो फिफ्टी मल्टीप्लाई वन आ जाएगा फिफ्टी एम एल, ठीक है। सिक्स्थ पार्ट में देखिए यहाँ पे भी हमें कुछ वैल्यूज दी गई हैं जिनको हमें फाइंड करना है। तो two upon five of thirty, तो थर्टी का टू अपॉन फाइव क्या हो जाएगा, यहाँ पे राइट कर लेते हैं इसको, कट करेंगे फाइव से, फाइव वन जा एंड फाइव सिक्स जा, तो टू मल्टीप्लाई सिक्स कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेल्व। तो थर्टी का टू अपॉन फाइव आ गया हमारे पास ट्वेल्व, ठीक है। सेकंड पार्ट देखते हैं इसका three upon eleven of rupee forty four, तो इलेवन से कट करेंगे फोर पे, फोर्टी फोर को इलेवन फोर जा फोर्टी फोर एंड फोर और थ्री ट्वेल्व, तो इसकी वैल्यू आ गई यहाँ पे रुपीज़ ट्वेल्व। तो रुपीज़ फोर्टी फोर का जो थ्री अपॉन इलेवन है वो आ जाएगा रुपीज़ ट्वेल्व।
थर्ड पार्ट है इसका, तो यहाँ पे थ्री अपॉन एट और फोर्टी किलोमीटर, एट फाइव जा फोर्टी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो ये आ गया फिफ्टीन किलोमीटर। फोर्टी किलोमीटर का थ्री अपॉन एट आएगा फिफ्टीन किलोमीटर। फोर्थ पार्ट है, थर्टीन से कट करते हैं, थर्टीन फाइव जा एंड फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ये आ गया ट्वेंटी सेंटीमीटर। सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर का फोर अपॉन थर्टीन होगा ट्वेंटी सेंटीमीटर। सिक्स से कट करते हैं, सिक्स नाइन जा एंड नाइन फाइव जा आ जाएगा फोर्टी फाइव, तो ये आ जाएगा फोर्टी फाइव वीक्स। एट्टी से कट करेंगे इसको तो जीरो से जीरो कट हो जाएगा, एट फाइव जा फोर्टी फिफ्टी, इलेवन और फिफ्टी को मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव हंड्रेड फिफ्टी मिलीलीटर आ जाएगा इसका। तो फोर थाउजेंड एम एल का जो इलेवन अपॉन एट्टी होगा वो आएगा five hundred fifty M L. Next है इसका क्वेश्चन नंबर सेवन। तो यहाँ पे हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं जिनमें से हमें बताना है कि सबसे छोटी जो fraction है वो कौन सी होगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो ये fractions दी गई हैं चार ऑप्शंस में इनको कंपेयर कर लेंगे हम, ठीक है। तो कंपेयर किस तरह से करेंगे, देखिए मैंने यहाँ पे इनको राइट कर लिया है और अभी इनका ले लेते हैं एलसीएम। तो ट्वेल्व, नाइन, थ्री और फिफ्टीन का जो हमारा एलसीएम है वो आ जाएगा वन हंड्रेड एट्टी। आप निकाल के देख सकते हैं इसको। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे ट्वेल्व से डिवाइड करना है इसको। तो ट्वेल्व से जब डिवाइड करेंगे तो ये जाएगा फिफ्टीन पे, तो उस फिफ्टीन का मल्टीप्लाई कर देंगे किसके साथ, थ्री के साथ, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव। नाइन से डिवाइड करते हैं तो ये जाएगा नाइन टू ज़ा एटीन, ट्वेंटी पे, तो ट्वेंटी फाइव ज़ा हो जाएगा हंड्रेड। थ्री से डिवाइड करते हैं तो ये जाएगा सिक्सटी पे, तो सिक्सटी वन जा आ जाएगा सिक्सटी। फिफ्टीन से डिवाइड करते हैं इसको तो ये जाएगा फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन एंड फिफ्टीन टू जा थर्टीन, ठीक है, तो ट्वेल्व पे जाएगा तो ट्वेल्व फोर जा हो जाएगा फोर्टी एट। अभी क्या करना है, यहाँ पे सबसे छोटा नंबर देखना है। तो सबसे छोटा नंबर क्या है यहाँ पे, ये है फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव किसके लिए स्टैंड करता है, ये स्टैंड करता है थ्री अपॉन ट्वेल्व के लिए। तो जो थ्री अपॉन ट्वेल्व है वही यहाँ पे सबसे छोटी fraction होगी, तो इसलिए इसका जो ऑप्शन ए है क्वेश्चन नंबर सेवन का वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर एट। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि मिसेज वर्मा चॉकलेट्स के एक बैग को चार बच्चों में बांटती हैं, जिसमें से पायल को मिलती हैं सेवन अपॉन फिफ्टीन, शुभ को मिलती हैं सेवन अपॉन एट, राज को मिलती हैं सेवन अपॉन ट्वेंटी एंड लारा को मिलती हैं सेवन अपॉन टेन। तो हमें यहाँ पे इन बच्चों के नेम को इस ऑर्डर में अरेंज करना है कि उनको जो नंबर ऑफ चॉकलेट्स है वो लीस्ट टू ग्रेटेस्ट मिले। तो देखिए यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ पायल गॉट चॉकलेट्स। तो पायल को यहाँ पे कितनी चॉकलेट्स मिली, ये मिली सेवन अपॉन फिफ्टीन। इसके बाद यहाँ पे शुभ को कितनी मिली, तो राइट कर देते हैं शुभ गॉट चॉकलेट्स। तो शुभ को कितनी मिली यहाँ पे, ये मिली है सेवन अपॉन एट। इसके बाद यहाँ पे राइट करते हैं लारा, ठीक है, राज को राइट करते हैं, राज को मिली है यहाँ पे कितनी, राज को मिली है सेवन अपॉन ट्वेंटी। इसके बाद यहाँ पे राइट करते हैं लारा, तो लारा को कितनी चॉकलेट्स मिली हैं, ये मिली है सेवन अपॉन टेन। तो देखिए यहाँ पे इनको इस ऑर्डर में राइट करने के लिए कि किसको कितनी मिली है, मतलब लीस्ट टू ग्रेटेस्ट में राइट करने के लिए क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ इन सभी को, seven upon fifteen, seven upon eight, seven upon twenty and seven upon टेन, ठीक है। तो इनका हम क्या कर लेते हैं, एलसीएम निकाल लेते हैं। तो एलसीएम निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, देखिए फिफ्टीन, एट, ट्वेंटी और टेन का एलसीएम आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे इसको तो ये चला जाएगा कितने पे, फिफ्टीन एट जा, ठीक है। उस एट का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा फिफ्टी सिक्स। एट से डिवाइड करते हैं इसको तो ये जाएगा फिफ्टीन पे, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन सेवन जा वन हंड्रेड फाइव। ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे सिक्स पे जाएगा, सिक्स सेवन जा जाएगा फोर्टी टू। टेन से डिवाइड करेंगे तो ट्वेल्व पे जाएगा एंड ट्वेल्व सेवन जा जाएगा एट्टी फोर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इनको ना हम क्या किसमें राइट कर लेते हैं, इसने बोला है लीस्ट टू ग्रेटेस्ट, ठीक है। तो मतलब असेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लेते हैं। तो सबसे यहाँ पे देखिए सबसे छोटा नंबर क्या है, ये है फोर्टी टू। तो फोर्टी टू किसके लिए स्टैंड करता है, सेवन अपॉन ट्वेंटी के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उससे जस्ट बड़ा क्या है, ये है फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स स्टैंड करता है सेवन अपॉन फिफ्टीन के लिए। इसके बाद है एट्टी फोर, तो एट्टी फोर किसके लिए स्टैंड करता है, ये स्टैंड करता है सेवन अपॉन टेन के लिए। इसके बाद यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर है वन हंड्रेड फाइव, तो ये स्टैंड करता है सेवन अपॉन एट के लिए। अभी हमें बच्चों के नाम इस ऑर्डर में राइट करने हैं। तो सेवन अपॉन ट्वेंटी किसके लिए है, ये है राज के लिए, तो मैं यहाँ पर राइट कर दूंगा राज, ठीक है। उसके बाद कौन सा आएगा, सेवन अपॉन फिफ्टीन, तो सेवन अपॉन फिफ्टीन किसका है, ये है पायल का, तो यहाँ पर राइट कर देंगे पायल। सेवन अपॉन टेन किसका है, ये है लारा, तो यहाँ पे आ जाएगा लारा। उसके बाद जो सेवन अपॉन एट है वो किसके लिए है, वो है शुभ के लिए, ठीक है। तो इस तरह से जो लीस्ट टू ग्रेटेस्ट यहाँ पे चॉकलेट्स मिली हैं बच्चों को, वो इस तरह से मिली हैं, सबसे कम राज को, उससे ज़्यादा पायल को, उससे ज़्यादा लारा को और सबसे ज़्यादा मिली है शुभ को। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर नाइन। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि चार बच्चे अपना खुद का छोटा पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हैं सेम साइज का। तो मारिया अपने पिज़्ज़ा का थ्री अपॉन फोर पार्ट्स खा जाती है, राहुल सेवन अपॉन ट्वेल्व खा जाता है, रोनी थ्री अपॉन फाइव खा जाता है और विन्नी फाइव अपॉन सिक्स खा जाती है। तो हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि किस बच्चे ने सबसे ज़्यादा अमाउंट खाया अपने पिज़्ज़ा का। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए इनको राइट कर लेंगे। मारिया it's three upon four, Rahul ने खाया सेवन अपॉन ट्वेल्व अपने पिज़्ज़ा का और रोनी ने खाया थ्री अपॉन फाइव और विनी ने खाया फाइव अपॉन सिक्स। अभी यहाँ पे क्या निकालना था हमको कि किस बच्चे ने सबसे ज़्यादा अमाउंट खाया अपने पिज़्ज़ा का। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एलसीएम निकाल लेंगे इनका। देखिए थ्री अपॉन फोर मैं राइट कर लेता हूँ, three upon four, seven upon twelve, three upon five and five upon six. तो एलसीएम निकालेंगे तो फोर, ट्वेल्व, फाइव और सिक्स का जो हमारा एलसीएम है वो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सिक्सटी। तो फोर से डिवाइड करेंगे इसको तो ये जाएगा फिफ्टीन पे, उस फिफ्टीन का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा फोर्टी फाइव। ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो ये जाएगा फाइव पे, तो फाइव का यहाँ पे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा थर्टी फाइव। फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये जाएगा ट्वेल्व पे, तो ट्वेल्व थ्री सा थर्टी सिक्स। सिक्स से डिवाइड करेंगे तो जाएगा टेन पे, तो यहाँ पे टेन इंटू फाइव आ जाएगा फिफ्टी। तो अभी हम क्या करते हैं, देखो सबसे ज़्यादा कौन खाएगा, जिसका यहाँ पे ज़्यादा होगा, तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है यहाँ पे, ये है फिफ्टी, ठीक है। तो फिफ्टी किसके लिए स्टैंड करता है, ये स्टैंड करता है फाइव अपॉन सिक्स के लिए। तो फाइव अपॉन सिक्स यहाँ पे सबसे ग्रेटेस्ट है, तो इसका मतलब जो विनी है उसने सबसे ज़्यादा अमाउंट खाया अपने पिज्जा का। तो यहाँ पे मैं राइट कर देता हूँ, सो विनी Eat more amount, Vinny eats most amount of pizza, ठीक है, मोस्ट अमाउंट ऑफ पिज्जा। तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर टेन। तो यहाँ पे हमें दिया गया है what fraction of a metre is twenty five centimetre. तो देखिए यहाँ पे हमको पता है कि जो वन मीटर होता है उसमें होते हैं हंड्रेड सेंटीमीटर। तो मैं राइट कर लूंगा इसकी fraction ट्वेंटी फाइव अपॉन के हंड्रेड। तो कट कर लेते हैं, ट्वेंटी फाइव वन जा एंड ट्वेंटी फाइव फोर जा। तो इसकी जो हमारे पास fraction होगी वो होगी वन अपॉन फोर। तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो डी पार्ट है वो करेक्ट होगा, मतलब इसका डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक टैंक का one third eighty litres water hold करता है। तो हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि उस टैंक का हाफ कितना वाटर होल्ड करेगा। तो देखिए यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ one third tank hold, one third tank hold, ठीक है। तो इसमें कितना पानी आता है, इसमें आता है एट्टी लीटर्स। अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, फुल टैंक का निकालना है। तो फुल टैंक में कितना पानी आ जाएगा, फुल टैंक होल्ड, तो ये आ जाएगा एट्टी मल्टीप्लाई थ्री, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा टू हंड्रेड फोर्टी लीटर। निकालना क्या है हमें, हाफ टैंक का निकालना है। तो हाफ टैंक होल्ड, तो ये आ जाएगा टू फोर्टी का हाफ। तो डिवाइड करेंगे इसको तो ये कितना हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी लीटर। तो उस हाफ टैंक में वन हंड्रेड ट्वेंटी लीटर पानी आएगा। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि अंजलि के पास three upon five cup brown sugar है, उसको कैरेट केक के लिए five upon seven cup brown sugar चाहिए। तो हमें यहाँ पे बताना है कि जो three upon five cup brown sugar उसके पास है वो उस कैरेट केक के लिए एनफ रहेगा या फिर नहीं रहेगा। तो देखिए मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ, अंजलि हैव ब्राउन शुगर, ठीक है, अंजलि हैव ब्राउन शुगर। तो कितनी ब्राउन शुगर है उसके पास, ये है थ्री अपॉन फाइव कप, ठीक है। उसको कितना चाहिए, तो यहां पे मैं राइट कर लेता हूं अंजलि नीड ब्राउन शुगर। तो कितना चाहिए उसको उस रेसिपी के लिए, फाइव अपॉन सेवन कप्स चाहिए। तो हमें बताना है कि जो ये थ्री अपॉन फाइव कप्स उसके पास हैं ये उसके लिए एनफ रहेंगे या फिर नहीं रहेंगे उस रेसिपी के लिए। तो इसके लिए हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे जो थ्री अपॉन फाइव है और फाइव अपॉन सेवन है इनको कंपेयर कर लेते हैं। तो कंपेयर करेंगे यहाँ पे, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे इनका, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन एंड फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। तो जो ट्वेंटी वन है वो लेस है किससे, ट्वेंटी फाइव से। तो इसका मतलब जो थ्री अपॉन फाइव कप उसके पास है वो क्या रहेगा, कम रहेगा। तो मैं राइट करूंगा three upon five is less than five upon seven. तो ये जो ब्राउन शुगर है उसके पास थ्री अपॉन फाइव कप ये एनफ नहीं रहेगा। तो मैं राइट करूंगा so Three upon five cup of brown sugar, brown sugar is not enough, is not enough. Next है इसका क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो यहाँ पे हमको चार ऑप्शंस दिए गए हैं जिनमें से हमको फाइंड आउट करना है कि thirty two upon nine and three plus seven upon nine के बीच में इनमें से कौन सा fraction होगा। तो देखिए यहाँ पे जो ये fraction है ये दी गई है मिक्स में, तो इसको इम्प्रॉपर में राइट कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा यहाँ पे एज इट इज thirty two upon nine, क्योंकि ये पहले से ही इम्प्रॉपर में है, एंड इसका आ जाएगा नाइन थ्री जा twenty seven and seven thirty four upon nine. तो thirty two upon nine and thirty four upon nine के बीच में कौन सा fraction होगा, ये होगा थर्टी थ्री अपॉन नाइन। तो थर्टी थ्री अपॉन नाइन को क्या कर लेते हैं, यहाँ पे सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा थ्री वन जा थ्री वन जा एंड थ्री थ्री जा, तो ये आ जाएगा इलेवन अपॉन थ्री। तो इन दोनों के बीच में जो fraction होगा वो होगा इलेवन अपॉन थ्री। तो हमको क्या करना है, जो ये ऑप्शन दिए गए हैं इसके इक्वल देखना है कि इलेवन अपॉन थ्री के इक्वल इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा। तो देखिए इलेवन अपॉन नाइन इसके इक्वल नहीं है तो ये तो नहीं होगा। सिक्स थ्री जा एटीन प्लस फाइव ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री अपॉन सिक्स, तो ये भी इसके इक्वल नहीं है, ये नहीं होगा। थ्री थ्री जा नाइन और वन टेन अपॉन थ्री ये इसके इक्वल नहीं होगा। ये है थ्री थ्री जा नाइन और टू इलेवन अपॉन थ्री, तो ये इसके इक्वल है, तो इसलिए इसका ऑप्शन डी करेक्ट होगा इसके लिए। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो यहाँ पे हमें कुछ एक्सप्रेशंस दिए गए हैं जिनको हमें स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट राइट करना है। तो इसके फर्स्ट पार्ट में हमको दिया गया है two by three of twenty seven, one by four of thirty six, seven upon ten of twenty and forty eight divide by three. तो देखिए जो यहाँ पे ऑफ होता है इसका मतलब होता है मल्टीप्लाई। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ थ्री वन जा थ्री एंड थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। मैंने थ्री से कट कर लिया इनको, तो यह आ जाएगा टू मल्टीप्लाई नाइन कितना एटीन। अभी क्या करते हैं यहाँ पे इनको डिवाइड कर लेते हैं, तो ये फोर नाइन जा तो ये आ जाएगा नाइन, टेन टू जा तो सेवन मल्टीप्लाई टू आ जाएगा फोर्टीन एंड फोर्टी एट को डिवाइड करेंगे थ्री से तो ये आ जाएगा सिक्सटीन। तो इनको हमें क्या करना है, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट में राइट कर लेना है पहले, ठीक है। तो स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट क्या हो जाएगा, देखिए सबसे स्मॉलेस्ट क्या है यहाँ पे नाइन, उसके बाद यहाँ पे क्या है फोर्टीन एंड उसके बाद है यहाँ पे सिक्सटीन और उसके बाद आ जाएगा एटीन। अभी हम इनको राइट कर लेते हैं। तो नाइन किसके लिए स्टैंड करता है, देखिए यहाँ पे ये करता है one upon four of thirty six के लिए। उसके बाद फोर्टीन किसके लिए स्टैंड करता है, तो फोर्टीन स्टैंड करता है यहाँ पे सेवन अपॉन टेन ऑफ ट्वेंटी के लिए। उसके बाद है यहाँ पे सिक्सटीन, तो ये स्टैंड करता है फोर्टी एट डिवाइड बाई थ्री के लिए। और यहाँ पे है एटीन, तो एटीन स्टैंड करता है two by three of twenty seven के लिए। इसके पार्ट नंबर टू में हमको दिया गया है two by nine of sixty three, तो यहाँ पे कर लेते हैं इसको नाइन सेवन जा, तो टू मल्टीप्लाई सेवन आ जाएगा फोर्टीन, सेवेंटी को डिवाइड करते हैं सेवन से तो ये हो जाएगा यहाँ पे टेन, सिक्स नाइन जा तो नाइन वन जा आ जाएगा नाइन एंड सेवन फाइव जा तो फाइव फोर जा आ जाएगा twenty. Smallest to largest write करना है तो सबसे स्मॉलेस्ट क्या आएगा यहाँ पे, ये आएगा नाइन, उसके जस्ट बड़ा क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये आ जाएगा टेन, फिर यहाँ पे आ जाएगा फोर्टीन और आ जाएगा ट्वेंटी। तो नाइन किसके लिए स्टैंड करता है, ये स्टैंड करता है one by six of fifty four, ठीक है। टेन किसके लिए स्टैंड करता है, ये स्टैंड करता है सेवेंटी डिवाइड बाई सेवन के लिए। इसके बाद फोर्टीन किसके लिए स्टैंड करता है, ये स्टैंड करता है two by nine of sixty three. और यहाँ पे जो हमारा ये है ट्वेंटी, ठीक है ना, ट्वेंटी किसके लिए स्टैंड करता है, ट्वेंटी स्टैंड करता है four by seven of thirty five के लिए। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक सर्वे में 80 स्टूडेंट्स को वोट करने के लिए कहा जाता है उनके favourite subjects English, science and maths को। तो यहाँ पे जो इंग्लिश को वोट्स मिले हैं वो मिले हैं वन अपॉन फाइव, साइंस को मिले हैं वन अपॉन फोर और बाकी बचे जो वोट्स हैं वो मिले हैं मैथ्स को। तो हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि मैथ को इंग्लिश से कितने ज़्यादा वोट मिले हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ टोटल नंबर ऑफ वोट्स, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ वोट्स। तो वोट्स कितनी होंगे, जितने वहां पे स्टूडेंट्स होंगे, तो कितने स्टूडेंट्स थे यहाँ पे, ये थे एटी। तो टोटल यहाँ पे वोट्स हैं एटी। अब हमें राइट करना है students vote voted for English. तो इंग्लिश के लिए कितने स्टूडेंट्स ने वोट किया, ये किया वन अपॉन फाइव। किसका वन अपॉन फाइव, ये था टोटल नंबर ऑफ वोट्स का, मीन्स एट्टी का। तो यहाँ पे निकाल लेते हैं, ये आ जाएगा सिक्सटीन, ठीक है। अभी राइट करते हैं स्टूडेंट वोटेड फॉर साइंस। अगला सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, साइंस है। तो साइंस के लिए कितना किया है, ये क्या है वन अपॉन फोर। किसका one upon four, total number of votes का, तो ये ट्वेंटी। तो साइंस को वोट किया है ट्वेंटी स्टूडेंट्स ने। अब यहाँ पे राइट कर लेते हैं स्टूडेंट्स वोटेड फॉर मैथ्स। तो मैथ्स के लिए कितना वोट करेंगे, तो देखिए टोटल में से ना इनको राइट, इनको माइनस कर लेते हैं हम, जितने बच्चों ने इंग्लिश सब्जेक्ट को वोट दिया और साइंस को वोट दिया, तो minus sixteen and minus twenty, तो ये आ जाएगा यहाँ पे एट्टी में से सिक्सटीन जाएगा तो ये आ जाएगा सिक्सटी फोर, और इसमें से ट्वेंटी माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी फोर। तो मैथ्स को तो फोर्टी फोर वोट्स मिले हैं यहाँ पे। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे निकालना है कि मैथ्स को इंग्लिश से कितने ज़्यादा वोट मिले हैं। तो मैं यहाँ पे राइट कर लूँगा फोर्टी फोर माइनस इंग्लिश, इंग्लिश के कितने हैं सिक्सटीन है, तो ये आ जाएंगे ट्वेंटी एट, ठीक है। तो राइट कर लेंगे, so maths receive received twenty eight more votes, more votes than English, ठीक है। तो मैथ्स को इंग्लिश से ट्वेंटी एट वोट्स ज़्यादा मिले हैं।